और यहाँ वो बड़ी बड़ी बिल्डिंग्स बड़े बड़े मॉल बड़े बड़े स्टेशंस, बस स्टॉपेज नहीं मिलेंगे, क्योंकि ये गाँव है। यहाँ आपको प्राकृतिक वातावरण मिलेगा, इस तरीके के जानवर मिलेंगे और नदी, नाले और फ़सलें, बस यही चीज़ें आप
हाय दोस्तों, स्वागत है आप सभी का मेरे YouTube channel Panjima Ajay blog पर। दोस्तों, जैसा कि आप सभी जानते हैं कि मैं हर दिन एक नया ब्लॉग देता हूँ। शायद ही किसी दिन ऐसा हो जो मेरा ब्लॉग ना आता हो और मैं गाँव का निवासी हूँ तो ज़्यादातर कोशिश करता हूँ कि मैं गाँव की चीज़ों को ही दिखाऊँ। दोस्तों, आप मेरे पीछे कुछ लोगों को देख रहे होंगे तो आपको अजीब सा लग रहा होगा कि मैं एक ब्लॉग किन लोगों का बना रहा हूँ, परंतु मैं दिखा रहा हूँ ये गाँव के वो चरवाहे, वो किसान हैं जो ग्वाला प्रजाति के हैं, अहीर जाति से आते हैं और इनका कार्य है भैंसों का पालन करना और दूध का उत्पादन करना। दूध तो हम आप सभी पीते हैं और दूध की इतनी सप्लाई गाँव से ही शहरों में की जाती है। बड़ी बड़ी डेयरियां हैं, बड़े बड़े जो सप्लायर हैं वो गाँव से ही निकल करके जाते हैं। तो मैं आज आपकी मुलाकात करवाता हूं उन ग्वालों से, उन चरवाहों से जो दिन रात मेहनत करने के बाद आपको दूध की सप्लाई करते हैं और आपको सुबह की चाय पिलाते हैं। तो मैं रियर कैमरे पर जाता हूं, फिर आपको दिखाता हूं कि इन लोगों का एरिया जहां पर ये लोग अभी हैं और कैसे करके ये लोग अपने जानवरों को पालते हैं, क्या खिलाते हैं। मैं सारी जानकारी आपको डिटेल में दूंगा, तो बने रहिए और पूरा आप वीडियो देख करके जाना, बीच में स्किप मत करना, वरना आपको पूरा वीडियो नहीं देखेंगे तो बहुत सारी जानकारियां अधूरी रह जाएंगी। तो आइए चलते हैं, आपको रियर कैमरे से आपको पूरी पोजीशन क्लियर करते हैं।
तो दोस्तों मैं दिखा पा रहा हूँ आपके लिए, ये इलाका जो है बहुत ही निर्जन इलाका है और मैं आपको अभी दिखाऊंगा अपने कैमरे से, रियर कैमरे से मैं आपको बड़ा करके दिखा रहा हूँ। देखो यहाँ पर एक नदी भी है, देखिए ये नदी है और नदी के किनारे ये जंगल है बहुत ढेर सारा, और इसी के किनारे ये सारे चरवाहे अपनी सुबह को भैंसें लेकर के आ जाते हैं और फिर पूरे दिन यहीं पर रहते हैं। शाम को गोधूली का जब समय होता है उस समय ये अपने जानवरों को लेकर के वापस चले जाते हैं अपने गांव की ओर। तो देखिए आपको यहाँ पर दिखाई पड़ा होगा, यहाँ पर पूरा मेला लगा हुआ, जैसे आपको लग रहा हो कि जानवरों का मेला लगा हुआ हो।
अब्बा जाए मैं कर लिया पाँच मिनट का। पाँच मिनट जाए कर लियो।
और ये देखिए अब मैं आपको दिखा रहा हूँ, और ये आपको देखिए, अब मैं बात कर रहा हूँ जो चरवाहे प्रजाति के लोग हैं, ग्वाला हैं, मैं उनसे अभी बात करूंगा थोड़ा सा और बताऊंगा।
अरे वीडियो बन पाँच मिनट में वीडियो बनाओ तो गुरु जी ऐसी है वीडियो करो।
तो दादा आप लोगों से मैं ये पूछना चाह रहा हूँ कि जो आपके पास इतनी भैंसें हैं, कितनी एक लोग के पास लगभग कितनी भैंसें होंगी? आप लोग कितनी कितनी भैंसें पालते हो?
अठारह तुम्हारे ही पास में है गुरु जी।
अठारह आपके पास में। और दादा आपके पास कितनी है?
छह है।
छः। और दादा आपके पास?
हमारे बात ऐसी है।
छः। तो अब देखिए अठारह, चलो
इनसे अठारह ज़्यादा है।
अठारह आए तो।
अठारह कुल मिलाकर के मान लीजिए आपकी यहाँ पर एक एक ग्वाले के पास अठारह, बीस, बाईस, पच्चीस, दस, छः, इससे कम किसी के पास भैंसें नहीं हैं। और जैसा कि आप जानते हो कि हम लोग चाय पीते हैं, जितने भी मालपुए बनते हैं, जितना भी खोया हुआ, मावा हुआ, घी हुआ, सारी चीज़ें दूध से ही निकलती हैं।
खींच लियो और ले आओ लट्टू धरे।
हाँ हाँ। और दूध कैसे निकाला जाता है, कैसे ये इन लोगों के बारे में तो आपको शायद नहीं जानकारी होगी, परंतु अब देखिए इतनी मेहनत करते हैं ये लोग, तब जाकर के कहीं ये आपको सारी चीज़ें खाने को मिलती हैं।
अब अब्बा शहर में जाए। हाँ बैठी आई थी सब।
अब मैं दिखा रहा हूँ, देखो इस तरीके से ये जो है भैंसें वो जा रही हैं अब अपने घर की तरफ, क्योंकि शाम का वक्त है, मैं अभी वीडियो शूट कर रहा हूँ शाम के समय पर।
खिचियो फिर।
और ये देखिए आप इस तरीके से ये लोग अपने गांव की तरफ रवानगी ले रहे हैं और मैं यहाँ पर आज इनका वीडियो शूट करने के लिए आया हूँ। और थोड़ी सी जानकारी मैं इन लोगों से लूँगा। बाबा आप बुजुर्ग हो, आप थोड़ा सा मेरी बात का जवाब दीजिए। ये बताइए जो भैंसें आप पालते हो उनमें से कौन सी प्रजाति की भैंसें आपके पास होंगी? मुर्रा प्रजाति की कोई भैंस, मैंने सुना मुर्रा प्रजाति सबसे अच्छी प्रजाति कौन सी है? सबसे अच्छी बताओ जो भैंस आपके पास सबसे अच्छी हो। नस्ल नस्ल।
मुर्रा भैंस।
अच्छा, मुर्रा प्रजाति की भैंस वो क्या ज्यादा दूध देती है?
हाँ ज़्यादा देती है।
अच्छा, कोई ऐसी भी भैंस है जो मतलब मारती हो? है?
हाँ देसी भैंस मारते
<laughs> तो देसी भैंस मारते भी और मुर्रा प्रजाति की जो भैंसें हैं वो अच्छा, सबसे ज्यादा दूध, अगर अधिकतम दूध कितना दूध सकते हैं आप? एक भैंस कितना दूध दे सकती है? अभी आप लोगों के पास सर्वाधिक दूध, मतलब सबसे ज्यादा दूध जो भैंस दे रही हो, कितने लीटर दूध दे रही होगी?
आठ दस।
आठ दस लीटर। वैसे मैंने सुना है कि बीस बीस लीटर दूध निकाल लेते हैं, क्या ये ये गलत चीज है?
बीस वाली नहीं।
बीस तो गाय देती है।
अच्छा, गाय दे देती हैं।
भैंस तो बहुत कहूँ धोखे में एक आध।
अच्छा अच्छा।
गाय दे देती है।
तो दोस्तों मैं आपको दिखा पा रहा हूं कि यहाँ पर चरवाहा प्रजाति के लोग आज मेरे को मिल गए हैं और मैं इनसे बात कर रहा हूं। इन लोगों की देखिए इस तरीके से ये लोग रहते हैं, छाता भी रखते हैं और यहाँ पर सभी के हाथ में लाठी डंडे ज़रूर मिलेंगे, क्योंकि यहाँ पर एक भैंसा भी है जो कि बहुत ज़्यादा परेशान करता है इन लोगों के लिए, तो इस वजह से ये लोग इस तरीके की चीज़ें रखते हैं। और अब मैं थोड़ी सी और इनसे जानकारी लूँगा। भैया आप बताओ, आपने मेरा बैग लिया इसके लिए धन्यवाद। आप मेरे को बताओ कि जो आप दूध निकालते हैं, दूध निकालने के बाद आप क्या करते हैं? उसको डेयरी पर बेचते हैं या क्या करते हैं?
डेयरी
मशीन जंत डेयरी पे देते हैं।
अच्छा, डेयरी पर किस रेट चला जाता है आपका दूध?
चालीस पैंतालीस पैंतीस से ले
अच्छा, डेयरी पर दे देते हैं, फिर यहाँ से आपका दूध बरेली या बड़े बड़े शहरों में सप्लाई हो जाता है।
फरीदपुर बरेली
अच्छा, इसके अलावा आप घी दूध वगैरह, घी वगैरह या मावा वगैरह नहीं बनाते हो?
बनाते हैं
बनाते सब कुछ है।
अच्छा, खाते पीते हैं, मौज करते हैं और अपने इस्तेमाल के लिए।
अपने अपने इस्तेमाल के लिए।
पहले का ज़माना था कि लोग दूध बेचते ही नहीं थे, लेकिन अब भाई व्यापारिक ज़माना आ गया है, महंगाई इतनी ज़्यादा हो गई है, इस वजह से ये लोग दूध की सप्लाई कर देते हैं। तो दोस्तों आज मैंने आपको दिखाया कि किस तरीके से भैंसों का पालन होता। अच्छा, आप इनको जो पालते हो पूरा दिन तो यहाँ चराते हो, उसके बाद फिर आप इन्हें घर पे ले जा करके भी चारा खिलाते होंगे?
हाँ खिलाते हैं।
हाँ चारा घास सानी में गिनने पड़ते
हाँ हाँ, आप बताइए, आप बताइए, आपने बहुत अच्छा बताया। आप फिर से बताइए क्या क्या खिलाते हैं आप?
चोकर भी।
खर खिलाते हैं, चोपर खवाते हैं, गेहूँ खवाते हैं,
अच्छा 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 अच्छा, और आटा वगैरह पिसवा के?
सब चीज़।
हर चीज खाती है।
अच्छा जी जी जी
आटा है चोकर है खली है।
जो जिसकी जैसी क्षमता है वह अपने खवाऊ तो।
जी जी जी। नहीं नहीं, बहुत अच्छी बात है। तो दोस्तों मैं दिखा पा रहा हूँ, ये आपका जो वीडियो बन रहा है दादा, ये बहुत दूर तक जाएगा और बहुत सारे लोग इसे देखेंगे। और आज वीडियो जो मैंने शूट करा है, इसका शूट हाँ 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 मैंने तो बहुत अच्छी बात बताई है।
गाँव भी डाल दियो मगनपुर।
ये डिस्ट्रिक्ट शाहजहांपुर तहसील तिलहर के ब्लॉक जैतीपुर का गांव मगनपुर है, जहाँ के ये चरवाहे प्रजाति के लोग हैं और इनका वीडियो शूट करने के <laughs> देखिए गांव ही है।
और टोटल हीरे हैं।
अगर दूध उत्पादन का काम देखा जाए तो अहीर जाति के लोगों का ही है। अगर आप लोग नहीं करेंगे तो जितने भी ये बड़े आदमी हैं ना साहब, इनको दूध, ये इनको चाय नहीं मिलेगी, मावा नहीं मिलेगी, दुकानें बंद हो जाएंगी, मिठाइयों की दुकानें बंद हो जाएंगी।
बताओ कोई और बिरादरी हो।
तो दोस्तों आप देखिए कि ये लोग किस तरीके से मेहनत करते हैं।
ग्वाला जाति के हैं और ग्वाले हैं।
हाँ, ग्वाला जाति के हैं भाई, बिल्कुल ग्वाला। मैं तो ये आपका पहले ही बता चुका हूँ कि आप ग्वाला जाति के लोग हैं। तो दोस्तों ये इस तरीके से अब ये भैंसें जा रही हैं गांव की तरफ, सारे चरवाहे भैंसों को लेकर के निकल रहे हैं। गोधूली का समय है और शाम हो चुकी है, हल्की धूप खिली हुई है और इस तरीके से। तो दोस्तों कैसा लगा मेरा आज का ब्लॉग, कमेंट करके ज़रूर बताइए। गांव का जीवन कैसा होता है, हम लोग गांव का जीवन ऐसे जीते हैं। मेरा गांव मेरा देश टैगलाइन है मेरी, और इसके तहत ही मैं अपने गांव की चीज़ें दिखाने की कोशिश करता हूं। और यहाँ वो बड़ी-बड़ी बिल्डिंग्स, बड़े-बड़े मॉल, बड़े-बड़े स्टेशंस, बस स्टॉपेज नहीं मिलेंगे, क्योंकि ये गांव है। यहाँ आपको प्राकृतिक वातावरण मिलेगा, इस तरीके के जानवर मिलेंगे और नदी नाले और फसलें, बस यही चीज़ें आपको नज़र आएंगी। तो कैसा रहा मेरा आज का ये ब्लॉग, कमेंट सेक्शन में जाकर के प्लीज़ ज़रूर बताइएगा। और मुझे कमेंट में जाकर के बताइएगा कि अगर आपका कोई प्रश्न है या ब्लॉग चाहते हैं आप गांव देहात के ऊपर, कोई भी आपका टॉपिक ऐसा हो जिस पर आप ब्लॉग चाहते हैं, तो प्लीज़ कमेंट में मुझे ज़रूर बताएं। मैं कोशिश करूंगा कि उस ब्लॉग पर आकर के आपको इतना ही।
तो आज के लिए बस।
तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।